नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि manual scavenging भारत में क्यों बंद नहीं हो रही। और सबसे पहले हम बात भी करेंगे कि सर ये manual scavenging क्या होती है, ये भी आप लोगों को समझाएंगे। फिर हम जाएंगे कि manual scavenging भारत में बंद क्यों नहीं हो पा रही। अब manual scavenging के कारण देखिए 1993 में इसे प्रतिबंध कर दिया गया था, 1993 में, और आज 2023 आ गए। 2023 में अभी भी ये 66% ही ये कहेंगे कि जो ज़िले हैं उन्होंने अपने आप को कहा है कि वहाँ पर manual scavenging नहीं होती, वहाँ पर मैकेनाइज तरीके से चीज़ों को किया जाता है। अब 1993 से 2003 हो गया, इतना अभी भी नहीं कर पाए, अभी भी हम लगभग 35% जो है बैन नहीं कर पाए, जिससे लोगों की मौत भी हो रही है। manual scavenging से लोगों की मौत हो रही है, उनके परिवार के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, उनके हेल्थ पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। ये सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हाल ही में Union Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा, खुद गवर्नमेंट के द्वारा कुछ डेटा को हाईलाइट किया गया। उस डेटा के अंदर बताया गया कि 766 में से 508 जिले ऐसे हैं जिन्होंने अपने आप को manual scavenging free घोषित किया कि वहां पर manual scavenging नहीं होती, मैकेनाइज तरीके से काम होता है। 66% ही ये आंकड़ा निकल कर आता है, बाकी 35%। अब ये देखिए 66% कहेंगे अरे सरकार ने इतना तो कर लिया, अब इतना तो बंद हो गया, आने वाले टाइम में और बंद हो जाएगा। बात ये नहीं है कि आने वाले टाइम में बंद हो जाएगा। आप ये देखिए 1993 में इसमें बैन लगाया गया था, 2023 आ चुकी है और इसके कारण आज भी बहुत सारे लोगों की मौत हो रही है या फिर उनके स्वास्थ्य के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। या फिर आप एक सोचिए ये काम करने वाले लोगों की गरिमा के ऊपर कितना प्रभाव पड़ता है। एक इंसान की अपनी गरिमा होती है, वो इज्जत से जिए, उनको किस तरीके से देखा जाता है। आप देखेंगे कोई भी कभी भी आप अपने इलाके में आसपास के एरिया में देखिएगा, अगर आप ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर सीवरेज की सफाई की जा रही है और वहाँ पर manual scavenging हो रही है, तो आप देखिए वहाँ पर उसके साथ कैसा ट्रीट किया जा रहा है। तो बहुत सारे सवाल खड़े करती हैं गवर्नमेंट की नीतियों के ऊपर यहाँ पर। अब ये सब, एक मिनट, अब ये सब चीज़ें हुई हैं, ओके, तो ये सब चीज़ें हुई हैं। 66% ही यहाँ पर कुछ स्टेट districts हैं जिन्होंने अपने आप को manual scavenging जो है फ्री घोषित किया। तो इन सब चीज़ों के प्रयासों से डेफिनेटली हो रहा है, लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी सरकार की नीतियों के ऊपर सवाल खड़े होते हैं कि ये सब आखिर कब बंद होगा या फिर कब इसके ऊपर पूर्ण रूप से बैन लगा जाएगा या फिर सारे जो स्टेट हैं या फिर जितने भी जगह पर manual scavenging हो रही है वो पूर्ण रूप से बंद हो जाएंगे। बात करते हैं कि manual scavenging क्या होती है। हिंदी में आप देखें हाथ से मैला उठाने की प्रथा। ये मैला क्या होता है, यही सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर आता है। देखिए हाथ से मैला उठाने की एक ऐसी प्रथा जिसमें बिना किसी सुरक्षा साधन के अपने नंगन नग्न हाथों से जो भी सार्वजनिक सड़क पर या फिर सूखे शौचालय में मानव मल को, देखिए मानव मल को हटाने, सेप्टिक टैंक, गटर और सीवर की सफाई करने को परिभाषित, ये एक डेफिनेशन दी गई है कि इसी को हम कहेंगे manual scavenging.
भारत में जो हाथ से मैला ढोने की जो एक प्रथा है काफ़ी लंबे टाइम से चली आ रही है और ये एक समस्या जो है वो 1993 में इसको बैन करने की कोशिश की भी गई थी और किया भी गया। ऐसा नहीं कि कोशिश की गई थी तो बैन नहीं हुआ, बैन कर दिया गया, लेकिन आज भी ये सब चीज़ें चल रही हैं। सोचिए ये एक इंसान यहाँ पर किस कंडीशन के अंदर यहाँ पर खड़ा किया गया है, तो यहाँ पर कितने सारे फैक्टर्स जो हैं इस इंसान को यहाँ पर लाते हैं। बहुत सारे फैक्टर हैं, कास्ट बेस्ड सिस्टम हो गया, या फिर इनके ऊपर इनके पास कोई भी एजुकेशन नहीं है, कोई स्किल डेवलपमेंट की जो प्रोग्राम जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया था इन तक नहीं पहुंच पाया है, फाइनेंशियली जो है बहुत ज़्यादा वीक है, इनके पास काम करने के कोई और विकल्प नहीं बचते हैं, तो इनको मजबूरी में ये काम करना पड़ता है। तो इनके साइकोलॉजिकल, इनके दिमाग पर कितना असर पड़ता है इस काम के द्वारा, समाज इनको किस दृष्टि से देखता है यहाँ पर, तो इनकी खुद की गरिमा के ऊपर इनका कितना प्रभाव पड़ता है, ये सवाल खड़े करते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो संविधान है उन्होंने क्या क्या या कानूनी प्रावधान जो है वो मैनुअल स्कैवेंजिंग के लिए दिए हैं। ऑब्वियसली संविधान के अंदर काफ़ी सारे आर्टिकल हैं जो दिए गए हैं। मैनुअल स्कैवेंजिंग ही क्या, बहुत जो भी भारत के अंदर रह रहे लोग हैं उन सब के लिए सब चीज़ें लागू हैं। जैसे आर्टिकल 14 कानून के समक्ष समानता, आर्टिकल 17 बोलते हैं कि भाई एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, मतलब आप किसी के साथ छूत अछूत नहीं कर सकते, और बहुत सारे जो इनमें काम कर रहे होते हैं लोग उनके साथ ऐसा किया भी जाता है। वहीं आर्टिकल 21 जो ये कहता है कि प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ, भाई आप अपनी जीवन को बचा सकते हैं। भाई अब यहाँ पर इनको सेप्टिक टैंक या फिर कहीं की सीवेज की सफाई के लिए उतारा जाता है तो वहाँ पर कितने सारे लोगों की जान जाती है, तो वहाँ पर उनके लिए आर्टिकल 21 दिया गया। आर्टिकल 23 भाई आप किसी को ज़बरदस्ती ये काम नहीं करवा सकते, फोर्स लेबर नहीं करवा सकते, तो ये आर्टिकल दिए गए हैं। इसके अलावा लीगल प्रोविजन क्या है, एक एक्ट लाया गया था 2013 में, prohibition of employment as manual scavenger and their rehabilitation act 2013। इसमें क्या किया गया था कि प्रतिबंध कर दिया गया था और उनको एलिमिनेट कर दिया गया था जो भी इस तरीके के काम में लगे हुए लोग हैं, मतलब कि लोगों को नहीं, इस काम को प्रतिबंध कर दिया गया था। साथ ही साथ यह किसी को भी हाथ से मैला ढोने वाले के रूप में नियोजित करने अथवा नियुक्त करने पर रोक लगाता है, कोई भी आप उसमें एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकते और जो भी दे रहा है उसके ऊपर बैन लगाया गया। और अस्वच्छ शौचालयों के निर्माण तथा रख रखाव को भी प्रतिबंध कर दिया गया था। जो यहाँ पर देखेंगे ना इनसैनिटरी लैट्रिन, इनके ऊपर भी बैन लगा दिया गया था। भारत में हाथ से मैला उठाने की जो प्रथा है वो अभी भी क्यों चल रही है? एक जो आता है हमारे देश के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जब फैक्टर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जिस कारण जो एक व्यक्ति जो है वो सीवेज के अंदर उतरता है उसकी सफाई के लिए क्या क्या कारण है। एक आता है inefficient sewage management system. Bharat के अधिकांश नगर पालिकाओं पर आप देखें तो वहां पर सीवेज की सिस्टम की सफाई के लिए कोई भी मैकेनाइज्ड चीज़ है ही नहीं, मशीन से वो काम कर सकें ऐसा चीज़ वहाँ पर है ही नहीं। मजबूरन क्या होता है, वहाँ पर जो कर्मचारी हैं उनको मैन होल के माध्यम से अंदर यानी अंडरग्राउंड सीवरेज के अंदर उतरना पड़ता है और उनकी सफाई करनी पड़ती है। साथ ही साथ जो अकुशल मजदूरों की बहुत ज़्यादा हमारे देश के अंदर होने के कारण भाई वहाँ पर ठेकेदार उनका फ़ायदा उठा लेते हैं और उनको अवैध रूप से दैनिक मजदूरी पर काम पे लगा देते हैं। आप ये भी देखते ही होंगे।
जाति आधारित सामाजिक पदानुक्रम, अब ये एक और फैक्टर आता है कि Caste-based social hierarchy आती है। देखिए, मैला ढोने की एक ऐतिहासिक प्रथा के रूप में भारत में जाति व्यवस्था से जुड़ी हुई है। कुछ जाति और जनजातियों को अशुद्ध और प्रदूषणकारी माने जाने वाले व्यवसायों में धकेल दिया गया था और आज भी वो सब चीज़ें चल रही हैं कि भाई ये पर्टिकुलर कम्युनिटी जो है वो ये काम करेगी ही करेगी, इनके पास और कोई काम नहीं है। जाति आधारित भेदभाव और सामाजिक कलंक जो है इन हाशिए के समुदाय, मतलब कि जो ये कम्युनिटी है जिनको इनसिग्निफिकेंट यानी महत्वपूर्ण नहीं माना जाता, उनके पास जो रोजगार के साधन के रूप में मैला ढोने की निरंतरता में योगदान ही रहा है। अब देखिए, एक तो जाति आधारित हो गया, ऊपर से इनको कोई काम नहीं दे रहा, काम नहीं दे रहा तो इनके पास काम क्या बचता कि भैया एटलीस्ट अपने जीवन यापन के लिए यही काम कर लिया जाए, तो मजबूरी में ये काम करना वो शुरू कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर lack of alternative livelihood opportunities, मतलब उनके पास आजीविका के अवसर की बहुत ज़्यादा कमी है। सीमित वैकल्पिक रोजगार अवसरों के कारण इनको ये काम करना पड़ता है। अनेक मैनुअल स्कैवेंजर गरीबी और बहिष्करण के दुष्चक्र में फंस चुके हैं। शिक्षा और कौशल विकास कार्यक्रम तक उनकी पहुंच की कमी के कारण उन्हें वैकल्पिक आजीविका के अवसर उपलब्ध नहीं होते। आर्थिक विकल्पों की कमी उन्हें जीवित रहने के लिए मैनुअल स्कैवेंजिंग के काम जारी रखने के लिए मजबूर कर देती है। तो ये सारे फैक्टर जो हैं वो मजबूर करते हैं एक इंसान को मैनुअल स्कैवेंजिंग के लिए। अब आते हैं मैनुअल स्कैवेंजिंग के प्रभाव क्या पड़ते हैं स्वास्थ्य के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, मन के ऊपर, या समाज उनको किस दृष्टि से देखते हैं, इन सब चीज़ों के हम ऊपर चर्चा करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य संबंधी खतरे, मानव अपशिष्ट यानी कि ह्यूमन वेस्ट उठाना वो कितना ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, या फिर आप सीवेज के अंदर जाते हैं उनकी जान के ऊपर कितना ज़्यादा खतरा आता है। देखिए, इससे हैजा, टाइफाइड, हेपेटाइटिस और भी बहुत सारी सांस की हाई प्रॉब्लम हो जाती है यहाँ पर। सुरक्षा के उपकरणों की कमी के कारण और सैनिटाइजेशन की एक इंफ्रास्ट्रक्चर की खराब स्थिति के कारण अब यहाँ पर और स्वास्थ्य संबंधी खतरे और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसके कारण हाथ से मैला ढोने वाले में बीमारियां और समय से पहले मौत के अधिक मामले देखे भी जाते हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो रिपोर्ट में सामने भी आती हैं। गवर्नमेंट जो बोल रही है, आप देखेंगे खुद गवर्नमेंट ने ऐसे प्लान चलाए थे या सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक आदेश के अंदर कहा था कि जो भी लोग मारे गए हैं 1993 से उनकी पहचान की जाए, हर हर परिवार को 10-10 लाख रुपए जो है वहाँ पर मुआवजे के रूप में दिए जाएं। तो डेफिनेटली इससे डेथ होती है, स्वास्थ्य के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव भी पड़ता है। और एक और जो चीज़ चलती है हमारे देश यहाँ पर जो मैनुअल स्कैवेंजर होती है उनके ऊपर कि गरिमा और मानव अधिकारों का उल्लंघन। हर एक इंसान का अपना एक होता है ना राइट है उसको गरिमा से जीने का, लेकिन मैनुअल स्कैवेंजर होते हैं उनकी गरिमा के ऊपर कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, वो अपने आप को किस दृष्टि से देखना शुरू कर देते हैं, उनके साथ भेदभाव होना शुरू हो जाता है। मानव मल का उठाना, देखिए कितना ज़्यादा उनके मानसिक रूप पर प्रभाव डालता है कि आप अपने हाथों से उनको मजबूर किया जाता है कि आप ये जो ह्यूमन वेस्ट है उसको आप उठाएंगे।
क्यों उठाएंगे? क्योंकि देश के अंदर बुनियादी स्वच्छता सुविधाएं नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर सैनिटाइजेशन के जो इंफ्रास्ट्रक्चर वो सही ढंग से नहीं है, तो उन्हें मजबूरी में ये अमानवीय और अत्यंत गंभीर काम ये करना पड़ता है अपनी खतरनाक परिस्थितियों के कारण। भाई उनके पास अपॉर्चुनिटी तो है नहीं, उनके पास शिक्षा है नहीं, स्किल प्रोग्राम उन तक पहुंच नहीं पाए, जाति आधारित व्यवस्था ऑलरेडी चल रही है, तो ये सारी व्यवस्थाएं जो है वो उनको धकेल देती हैं ये काम करने के लिए। ये जो पेशा है, सामाजिक कलंक, भेदभाव, जो ये प्रभावित अफेक्टेड समुदाय है, इनको और ज़्यादा धकेलना जाति आधारित उत्पीड़न को और ज़्यादा बढ़ावा देता है। अब साइकोलॉजिकल और इमोशनल ट्रॉमा भी पड़ता है। जो भी manual scavenging के कार्य में जो शामिल व्यक्ति हैं उनके ऊपर गंभीर रूप से साइकोलॉजिकल और इमोशनल प्रभाव भी पड़ते हैं। लगातार गंदगी के संपर्क में रह रहे हैं, कार्य संबंधी बदनामी, भेदभाव का वो सामना करते हैं। इससे क्या होता है, मानव मानसिक स्वास्थ्य पर गहरा प्रभाव पड़ता है। मैनुअल स्कैवेंजर जो है वो प्राय शर्म, आत्मसम्मान की कमी के अवसाद की भावना का सामना करते हैं, जिसके कारण उन्हें दीर्घकालिक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि इससे कुछ प्रभाव नहीं पड़ता है। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम क्या होती है, बहुत प्रभाव पड़ता है। आप सोचिए एक इंसान जिसको मजबूरी में ये काम करना पड़ता है, जब आप उससे बात करके देखेंगे तो वो अपना एक दर्द आपको बताएगा कि उसको कैसा कैसा ट्रीट किया जाता है, लोग उसको कैसा ट्रीट करते हैं, समाज के अंदर उसकी क्या वैल्यू रह जाती है। Manual scavenging पर मतलब अंकुश लगाने के लिए सरकार की पहल और सर्वोच्च न्यायालय ने क्या निर्देश दिए? देखिए, सर्वोच्च न्यायालय ने निर्देश दिया था 2014 के अंदर, कहा था कि सरकार जो है 1993 में जो भी सीवेज के कार्य में मरने वाले सभी लोगों की पहचान करें और प्रत्येक परिवार को मुआवजे के रूप में 10 लाख रुपए जो है वो प्रदान करने का अनिवार्य कर दिया गया था। ये 2014 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश थे। एक रिहेबिलिटेशन एफर्ट जो है वहां पर चलाया जाता है। भुगतान यानी कि पे आउट एंड सब्सिडीज, लगभग अट्ठावन हजार मैनुअल स्कैवेंजर की पहचान की गई। प्रत्येक को चालीस हजार रुपये वन टाइम पेमेंट वहां पर की गई थी। बाईस हजार लोगों यानी बाईस हजार मैनुअल स्कैवेंजर को कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रमों से जोड़ा गया। रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है कि उनको काम प्रोवाइड करने के लिए अलग-अलग स्किल देना ताकि वो अपना जीवन याच-, जीवन यापिका जो है वहां पर वो चला सके। अगर किसी को अपना काम शुरू करना है, किसी को अपना एंटरप्रेन्योर बनना है, मतलब कि अपना कुछ भी दुकान शुरू करनी है, वो भी ऐसे रुचि रखते हैं, तो उसकी सहायता के लिए सब्सिडी, ऋण उपलब्ध कराया जाता है। इसका उद्देश्य manual scavenging से होने वाली मौतों को पूरी तरह से समाप्त करना है। तो सरकार ऐसा नहीं है कि काम नहीं कर, कर रही है, लेकिन आप देखेंगे कि बहुत स्लो चीज़ें चल रही हैं। अब इस स्कीम को नमस्ते योजना के साथ भी जोड़ दिया गया। देखिए, सीवर कार्य को 100% मशीनीकरण के साथ सभी मैनुअल स्कैवेंजर के पुनर्वास यानी रिहेबिलिटेशन को योजना को नमस्ते योजना के साथ जोड़ दिया गया।
देखिए 2023-24 में केंद्रीय बजट में रिहेबिलिटेशन वर्क, इसके ऊपर ज़्यादा कहेंगे कि फंड प्रोवाइड नहीं किया गया। इसके चलते क्या गया, इसको नमस्ते योजना के अंदर जोड़ा गया, जिसको 100 करोड़ आवंटित किए गए हैं। नमस्ते योजना में सभी सेप्टिक टैंक, सीवर श्रमिकों की पहचान, प्रोफाइलिंग की आवश्यक है। आयुष्मान भारत योजना के तहत व्यावसायिक प्रशिक्षण, सुरक्षा उपकरण और स्वास्थ्य बीमा में रजिस्ट्रेशन का प्रावधान है। और अन्य पहलों की अगर हम बात करें, सफाई मित्र सुरक्षा चुनौती हो गई, स्वच्छता अभियान ऐप हो गई, राष्ट्रीय ग्राम अभियान हो गई, राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग हो गया, ये सब चीज़ें जो है वो चलाई जा चुकी हैं। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशन है। नवीन नवीनो, ये थोड़ा सा अजीब है, यहाँ पर हम देखेंगे, थोड़ा इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। There is a need to embrace, यानी स्वीकार करना टेक्नोलॉजी को, डेवलप करना इनोवेटिव टूल्स को, मशीनरी को जो रिप्लेस कर सके manual scavenging के टास्क को। उदाहरण के लिए देखिए, खतरनाक वातावरण में मानव हस्तक्षेप की आवश्यकता को कम करने के लिए सीवर लाइन और सेप्टिक टैंक के अंदर सा, उनको साफ करना, ऑब्वियसली उनको साफ तो करना पड़ेगा, लेकिन साफ करने के लिए आप स्वचालित सीवर सफाई रोबोट को तैनात कर सकते हैं, जिससे जो मौतें होने वाली हैं उनके ऊपर बैन लगाया जा सकता है, उनको कम किया जा सकता है। उसके अलावा प्रमोट, प्रमोट कर सकते हैं आप एंटरप्रेन्योरशिप को, स्किल डेवलपमेंट को। देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इनकरेज करने की ट्रेनिंग एंड स्किल डेवलपमेंट, जो अफेक्टेड जो लोग हैं इससे, मैं manual scavenging से, आप उनसे अलग-अलग चीज़ें जैसे कि प्लम्बर की होगी, इलेक्ट्रिसिटी वर्क हो गया, या कंप्यूटर की नॉलेज होगी, या एंटरप्रेन्योरशिप, इन क्षेत्र, इन क्षेत्रों के अंदर वो है अपने आप को आगे ला सकें और एक अलग अल्टरनेटिव जो है उनको रोजगार वहाँ पर मिल सके। स्वच्छता अवसंरचना उन्नयन यानी सैनिटे-, सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड। अब सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करने के लिए इन्वेस्ट किया जाएगा। इन्वेस्ट किया किस मतलब कैसे करें भाई, मॉडर्न टॉयलेट बनाएं, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है वो और ज़्यादा अच्छे बनाएं, एफिशिएंट वेस्ट मैनेजमेंट हो वहाँ पर, ये सब चीज़ें की जाएंगी, इनके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, तब जाके कहीं ना कहीं आप रिड्यूस कर पाएंगे जो manual scavenging है उनकी डिमांड को। अब वो उनकी डिमांड कम हो गई तो ऑब्वियसली, क्योंकि आपने बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया कर लिया है, सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया कर लिया है, जिससे क्या होगा, ये वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है जो वो सही ढंग से हो पाएगा। तो उम्मीद है जो आज का टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो बस आज के लिए इतना ही था। थैंक्स।